हे गाईस स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपके फेस्वोक में सौप का ओप्शन देखने के लिए नहीं मिलता है तो आप किस तरीके से सौप का ओप्शन एड़ करेंगे अपने फेस्वोक को ब मिल रहा है और यहां पर सौप का ओप्शन भी देखने के लिए मिल रहा है मेरे में अगर आपके में देखने के लिए नहीं मिलता है तो किस तरीके से सौप का ओप्शन लाएंगे वह मैं आपको बताने वाला हूँ और यहां पर नोटिफिकेशन का ओप्शन देखने के लि मिलता है और वीडियो को ओपस хотя के लिए तो आपको क्या करना है या फिर प्रोका दहावा के रखना है अब देख सकते हैं यहां Helena पर देख सको ले जांए और वीडियो में दवा के रखना है यहां चैसी आप इसको दबा करेंगे तो नीचे तीन नेज़े कि मिलेंगे unpin from navigation bar hide from navigation bar customize your navigation bar अब तीनों में से आपको सबसे last value option प्लिक करना है customize your navigation bar जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो एक shortcut bar का जो page है वो open होगा अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एक option है marketplace का swap का option है देख सकते हैं तो आपको क्या करना है इसी पर आपको यहाँ पर auto है तो यहाँ पर अगर यह hide होता है इसे मैं hide कर देता हूँ आपके सामने दिखा देता हूँ hide कर दिया हमें बैग जाओंगा तो यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर मैं आपको क्या करना है आपको यहां पर इसे पिन करना है तो यहां पर यह अगर होता है तो आपको इसे पिन करना है या फिर अगर यहां पर यहां पर होता है फिर भी आपको इसे पिन कर देना है और यहां पर अगर हिडन होता है तो आपको क्या करना है पिन कर देना है जैसे वो दुबार से आ गया है तो दूस्तों इस तरीके से आप मार्केट प्लेस यानि सॉक को अप्सन ला सकते हैं अपने फेस्बूक में अगर वीडियो अच्छे लगती है तो उसे वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं ऐसी नीव लेटेस्ट वीडियो के साथ